हमने जब एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई के अंदर जनरल Equilibrium बना लिया तो फिर हमने देखा कि डिफरेंट किस्म के शॉक्स इस Equilibrium को डिस्टर्ब कर सकते हैं, और डिस्टर्ब करने का मतलब यह है कि वो आउटपुट या इन्फ्लेशन रेट या दोनों को अपने Equilibrium वाले लेवल से चेंज कर सकते हैं। इस सिलसिले में हमने इससे पिछले वाले लेक्चर में यह देखा कि एग्रीगेट डिमांड शॉक जो है वो कैसे अपना रोल प्ले करते हैं। अब हम चलते हैं एग्रीगेट सप्लाई की तरफ, और एग्रीगेट सप्लाई के अंदर हम सिर्फ कंसीडर कर रहे हैं टेम्पररी एग्रीगेट सप्लाई शॉक। तो इसका मतलब है मैं पहले ये क्लियर करता चलूं कि सप्लाई शॉक दो तरह के होते हैं, एक टेम्पररी एक परमानेंट। हम इनमें फर्क क्या करेंगे? फर्क ये करेंगे कि टेम्पररी शॉक वो है जो शॉर्ट रन एग्रीगेट सप्लाई को तो शिफ्ट करे, लेकिन जो लॉन्ग रन का एग्रीगेट सप्लाई का वर्टिकल है उसको अपनी जगह से शिफ्ट ना करे। उसकी एग्जांपल्स भी मैं दूंगा। जबकि परमानेंट सप्लाई शॉक वो होगा जो लॉन्ग रन वाले वर्टिकल एग्रीगेट सप्लाई को अपनी जगह से डिसलोकेट कर दे, यानी कि उसको शिफ्ट कर दे राइट साइड पे या लेफ्ट साइड पे, डिपेंडिंग कि शॉक पॉजिटिव है या शॉक नेगेटिव है। अब हम कुछ एग्जांपल्स ले लेते हैं। टेम्परेरी जो सप्लाई शॉक्स हैं उसकी क्या एग्जांपल्स हो सकती हैं? उसकी एग्जांपल ये हो सकती है कि ऑयल की जो सप्लाई है उसमें डिसरप्शन आ गया है, ये मैं पहले भी आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं इन्फ्लेशन शॉक के अंदर। इसी तरीके से और क्या टेम्पररी नेगेटिव सप्लाई शॉक हो सकता है? वो ये हो सकता है कि इंपोर्ट प्राइसेस में एकदम इजाफा हो जाए। किस वजह से? कि आपके मुल्क की करेंसी डिप्रिसिएट हो गई है, जिससे आपके इनपुट्स महंगे हो जाएं और कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ जाए। इसको भी हम कहेंगे नेगेटिव सप्लाई शॉक। याद रखें जब कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ता है तो सप्लाई डिस्टर्ब होती है, इसलिए हम इसे सप्लाई शॉक कहते हैं। एक तीसरी एग्जांपल ये हो सकती है कि वर्कर्स शोर मचाएं कि हमारी वेजेस वो करें जितनी उनकी प्रोडक्टिविटी नहीं है। प्रोडक्टिविटी बढ़ जाए फिर वेज बढ़ाना और बात है, प्रोडक्टिविटी ना बढ़े और वेज बढ़ाने की बात की जाए तो इसका मतलब है फर्म का सिर्फ कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ही बढ़ेगा, उसको बेनिफिट कोई नहीं होगा। इस वजह से भी क्या होगा, उसका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ जाएगा। तो ये भी हम टेम्पररी नेगेटिव सप्लाई शॉक के तौर पे कंसीडर करेंगे। दूसरी तरफ टेम्पररी पॉजिटिव सप्लाई शॉक्स भी हो सकते हैं। नेगेटिव तो हमने देख लिए, पॉजिटिव क्या हो सकते हैं? एक बहुत अच्छा जो वेदर इस साल इतना अच्छा रहा कि वीट क्रॉप बहुत अच्छी हो गई, ये भी हमारे लिए पॉजिटिव सप्लाई शॉक है। इसी तरीके से इंपोर्ट प्राइसेस में कमी हो जाए किसी भी वजह से, हम फॉर एग्जांपल टेक्सटाइल के प्रोड्यूसर हैं, हम, हम उसी की ज़्यादातर आइटम्स एक्सपोर्ट करते हैं, तो अगर जो उसका इनपुट है वो जिस मुल्क से हम लेते हैं वहाँ पे कोई किसी भी वजह से प्राइसेस बहुत गिर गई हैं तो हमारा इनपुट बहुत सस्ता हो गया है। हमारा इनपुट सस्ता होने का मतलब यह है कि ये हमारे लिए पॉजिटिव सप्लाई शॉक हो गया। अब जब हम डिफाइन कर चुके कि पॉजिटिव सप्लाई शॉक क्या होता है, नेगेटिव सप्लाई शॉक क्या होता है। लेकिन याद रखना है ये शॉक है टेम्पररी, परमानेंट नहीं है। सप्लाई साइड का लेकिन टेम्पररी, पॉजिटिव हो सकता है, नेगेटिव हो सकता है। तो पहले हम देखते हैं नेगेटिव सप्लाई शॉक के क्या इफेक्ट्स हो सकते हैं। देखें ये टूल है हमारा, हम अब जो बात करेंगे इसी डायग्राम से समझने की कोशिश करेंगे। ये इसलिए जरूरी है कि आगे चल के जब हम मॉनेटरी पॉलिसी का भी एनालिसिस करने लगेंगे उसके लिए भी हम ये टूल यूज करेंगे। अभी हम अपने टूल को समझें, टेस्ट कर रहे हैं। तो हमारा ये टूल ये कहता है कि अगर इनिशियली एक इकोनॉमी लॉन्ग रन Equilibrium में थी पॉइंट वन पे, जहां long run aggregate supply curve, short run का aggregate supply curve A S one और aggregate demand curve A D one तीनों इंटरसेक्ट करते हैं, तो ये लॉन्ग रन स्टेबल Equilibrium हो गया। लेकिन साथ ही साथ एक नेगेटिव सप्लाई शॉक ने इकोनॉमी को हिट कर दिया है, मसलन ऑयल प्राइसेस बढ़ गई। जैसे आपको आइडिया है कि एक नियर पास्ट में रशिया यूक्रेन वार की वजह से पूरी दुनिया में ऑयल प्राइसेस बढ़ी, उसका इंपैक्ट पाकिस्तान की इकोनॉमी पे क्या पड़ा कि पाकिस्तान के लिए कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन इंतहाई बढ़ गई। तो आप समझें वैसा ही एक नेगेटिव सप्लाई शॉक आया है, उसकी वजह से एग्रीगेट सप्लाई का जो शॉर्ट रन का है पॉजिटिव स्लोप, वो लेफ्ट साइड पे शिफ्ट हो जाएगा ए एस टू। उससे होगा क्या कि इकोनॉमी पॉइंट टू पे आ जाएगी, लेकिन ऐसा सिर्फ शॉर्ट रन में पॉसिबल है। याद रखें लॉन्ग रन में कोई भी पॉइंट जो वाई पी वाली वर्टिकल लाइन से अलावा है वो सस्टेनेबल नहीं हो सकता। तो इसलिए मैं कहूंगा ये पॉइंट टू सिर्फ शॉर्ट रन का Equilibrium है। यहां पे आउटपुट गैप नेगेटिव हो चुकी है। नेगेटिव इसलिए हुई है कि चूंकि नेगेटिव सप्लाई शॉक था, तो ये जो नेगेटिव आउटपुट गैप है इसका मतलब ये है कि लेबर की डिमांड कम हो जाएगी, वर्कर्स की डिमांड कम हो जाएगी, उनकी वेजेस कम होना शुरू हो जाएंगी या उनकी वेजेस बढ़ने का प्रोसेस रुक जाएगा, जिसका मतलब ये है कि अल्टीमेटली जो एक्सपेक्टेड इन्फ्लेशन है वो नीचे आ जाएगा। अगर एक्सपेक्टेड इन्फ्लेशन रेट नीचे आता है तो एक्सपेक्टेड इन्फ्लेशन नीचे आने की वजह से एग्रीगेट सप्लाई कर्व राइट साइड पे शिफ्ट होगा। तो वही एग्रीगेट सप्लाई कर्व जो लेफ्ट साइड पे शिफ्ट हुआ था नेगेटिव सप्लाई शॉक की वजह से, वो वापस अपनी जगह राइट साइड पे शिफ्ट हो जाएगा। किस वजह से? एक्सपेक्टेड इन्फ्लेशन नीचे जाने की वजह से। ये सेल्फ करेक्शन मैकेनिज्म होता है इकोनॉमी का कि इकोनॉमी खुद ब खुद बगैर किसी पॉलिसी इंटरवेंशन के वापस पॉइंट वन पे कन्वर्ज कर गई। अगर हम इसका नेट कंक्लूजन निकालें तो वो क्या निकलता है कि टेम्पररी नेगेटिव सप्लाई शॉक हो तो शॉर्ट रन में आउटपुट कम होती है और इन्फ्लेशन रेट बढ़ जाता है, लेकिन लॉन्ग रन में अल्टीमेटली एक्सपेक्टेड इन्फ्लेशन रेट कम होने की वजह से इन्फ्लेशन रेट भी नीचे आ जाता है और आउटपुट भी अपने लेवल वाईपी पे वापस चली जाती है। अगर इसके मुकाबले में हमने पॉजिटिव सप्लाई शॉक कंसीडर किया होता तो आपको आइडिया होना चाहिए उससे क्या होता। उससे शॉर्ट रन में टोटल आउटपुट बढ़ जाती, आउटपुट गैप पॉजिटिव हो जाता, लेकिन इन्फ्लेशन रेट नीचे आ जाता क्योंकि पॉजिटिव सप्लाई शॉक है।
लेकिन आउटपुट गैप पॉजिटिव होने की वजह से एक्सपेक्टेड इन्फ्लेशन रेट बढ़ जाता और अल्टीमेटली एग्रीगेट सप्लाई का लेफ्ट साइड पे शिफ्ट होता। और लॉन्ग रन में क्या इफेक्ट होता? लॉन्ग रन में ये इफेक्ट होता कि आउटपुट वापस वाईपी पोटेंशियल लेवल पे चली जाती, जबकि जो आर्जी तौर पे इन्फ्लेशन रेट कम हुआ है वो भी वापस अपने पुराने लेवल पे चला जाता। Thank you.